महरान करीमी नासेरी एक इरानी शर्णार्थी थे जो 18 वर्षों से पैरिस के चाल्स्टी गाल हवाय अड़े के पारगमन छेत्र में फसे हुए थे उन्हें फ्रांस और अन्य देशों में प्रवेश से वंचित कर दिया गया था और वो इरान लोटने में असमर्थ थे नासेरी वैद इरानी पास्पोर्ट और UNHCR यात्रा दस्तावेश के साथ 1988 में पैरिस पहुँचे थे हाला कि उन्हें फ्रांस में प्रवेश से वंचित कर दिया गया क्योंकि उनके पास्पोर्ट पर शर्नार्थी पदनाम की मोह लगी हुई थे उन्हें अन्य देशों में भी प्रवेश से वंचित कर दिया गया था क्योंकि वो UNHCR यात्रा दस्तावेश को नहीं पहचानते थे नासेरी को हवाईड़े के पारगमन छेतर में रहने के लिए मजबूर किया गया चहां वो बेंचों पर सोते थे और सारजनिक शौचालियों में नहाते थे वो हवाईड़े के कर्मचारियों और यातियों द्वारा दान दिये गए भोजर और धन पर जीवित रहे नासेरी की कहानी 1993 में लोगों को पता चली जब एक फ्रांसेसी पत्रकार ने उनके बारे में एक किताब लिखी इस पुस्तक का कई भाषाओं में अनुवात किया गया और नासेरी की दुर्दशा को दुनिया के सामने लाया गया 2006 में नासेरी को अंततहा फ्रांस में निवास की अनुमती दे दी गई उन्हें पारिस में एक छोटा सा अपार्टमेंट और सरकार की ओर से मासिक वजीफा दिया गया 2018 में 62 साल की उम्र में उनका निधन हो गया